हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? मतलब ऑस्ट्रेलिया के पास में ना विनिंग मेंटालिटी है, ये साफ तौर पर दुनिया को समझ में आ गया होगा। एक बहुत रोमांचक मैच आज खेला गया ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बीच में। बहुत लो स्कोरिंग मैच था और लो स्कोरिंग मैच जनरली आप देखेंगे तो इंटरेस्टेड होता ही है। मेलबर्न में 204 रन चाहिए थे ऑस्ट्रेलिया को मैच में जीतने के लिए और एक समय मैं आपको बता दूं तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने 155 रन पर सात बल्लेबाजों को आउट होते हुए देखा था। 155 पर इनके सात आउट हो गए थे, यानी कि तब भी इनको उनचास रन चाहिए था जीतने के लिए। 185 पर आठवां बल्लेबाज भी आउट हो गया, तब इनको 18 रन चाहिए थे। और इसके बावजूद भी pat cummins, जो कि ऑस्ट्रेलिया के चैंपियन कैप्टन हैं, एक बार भी नर्वस नजर नहीं आए, एक बार भी परेशान नजर नहीं आए और आसानी से अपनी टीम को मैच जिता दिया। कल हमें कितने रन चाहिए थे मैच जीतने के लिए? जब ऋषभ पंत आउट हुए उसके बावजूद भी हमें कितने रन चाहिए थे? 21 रन चाहिए थे, 21, 21 रन हमें चाहिए थे मैच जीतने के लिए। लेकिन 21 रन के अंदर अंदर हमने एक रन का इजाफा नहीं किया और तीन विकेट अपने सामने आंखों के सामने गिरते हुए हमने देख लिया। बहुत सारे लोगों के मन में यह बात जरूर होगी कि अरे ये तो टेस्ट मैच था, यहां तो वानखेड़े का मैदान दो दो हाथ गेंद टर्न कर रही थी, भाई आसान नहीं था रन बनाना। मैं आपको बताऊं कि आधी क्रिकेट ना दिमाग से खेली जाती, मेंटल स्ट्रेंथ आपका देखा जाता है, आप, आप किस मेंटालिटी के साथ में उतरे हो मैच में खेलने के लिए, आप कितने आत्मविश्वास के साथ में उतरे हो मैच खेलने के लिए। pat cummins कोई टेक्निकली बड़े तगड़े बल्लेबाज नहीं है, pat Cummins 90% बॉलर हैं, 10% बैट्समैन है। pat cummins वॉशिंगटन सुंदर से कहीं मतलब नीचे के बल्लेबाज हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अंडर प्रेशर pat cummins ने मैच जिता दिया पाकिस्तान के खिलाफ में पहला ओडीआई मैच। और मैंने जानबूझ करके इस पर वीडियो बनाया ताकि रोहित शर्मा को, ताकि हमारे पुछल्ले बल्लेबाजों को, ताकि भारतीय टीम को समझ में आए कि सिर्फ कह देने से कि हम ऑस्ट्रेलिया को धो देंगे, पीट देंगे, कहने से कुछ नहीं होगा। ऑस्ट्रेलिया के पास में विनिंग मेंटालिटी है, ऑस्ट्रेलिया के पास में कहते हैं ना कि नेवर गिव अप, कभी वो हार मानने को तैयार नहीं होते। भाई क्या मैच था, मतलब हैरिस राउफ क्या बॉल डाल रहे थे, गजब की बॉलिंग, एक एक ओवर में दो दो तीन तीन विकेट, मतलब कहते हैं ना कि प्योर फास्ट बॉलिंग देखने को मिली हैरिस राउफ की तरफ से। रन भी खाए उन्होंने, मतलब इस मैच में बिल्कुल सी सॉ देखने को मिला। ऊपर से फायर किया ऑस्ट्रेलिया ने, पहले इनके दो बल्लेबाज निकल गए, मात्र 204 रन इनको बनाने थे, 18 या 20 पर इनके दोनों सलामी बल्लेबाज आउट हो गए। फिर लगा कि ऑस्ट्रेलिया के लिए मुश्किलें बढ़ेगी, फिर एकदम इजीली रन बनाते चले गए स्टीव स्मिथ और इनके जॉश इंग्लिश जो विकेट कीपर है। लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ने पलटवार किया और एक समय 155 पर ऑस्ट्रेलिया के सात बल्लेबाज आउट हो गए और 185 पर आठ। लगा कि अब यहां से पाकिस्तान की टीम मैच निकाल लेगी, 100% जीत जाएगी। लेकिन मुझे यकीन था कि जब तक pat cummins है, अगर आखिरी बल्लेबाज भी आते, एडम ज़ैम्पा भी आते, तो भी pat cummins मैच जिता सकते थे, लेकिन उनको आने की जरूरत ही नहीं पड़ी।
मिचेल स्टार्क के साथ में दोनों तेज गेंदबाज हैं। <laughs> आप सोचो मिचेल स्टार्क भी फास्ट बॉलर, बाएं हाथ के 18 रनों की साझेदारी करके pat cummins के साथ में मैच जिता दिया। और क्या शॉट्स मारे हैं यार pat cummins ने। लेकिन ये भारतीय टीम के लिए अच्छे संकेत नहीं है, because मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बना करके आपको बताया कि यार ये दोनों खिलाड़ी pat cummins और मिचेल स्टार्क, मैं पूरे मैच में देख रहा था जब भी इंटरवल होता है उन्होंने एक नया स्टाइल निकाला, इंटरवल के बीच में भी खिलाड़ियों का इंटरव्यू करते हैं ये लोग। और उस मतलब ड्रिंक इंटरवल में खिलाड़ी इंटरव्यू देने के लिए आए थे आपके मिचेल स्टार्क, उन्होंने कहा कि हम लोग बिल्कुल फिट हैं, ये तो अभी वार्म अप चल रहा है, मतलब पाकिस्तान के खिलाफ में जो तीन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच है ये उनके लिए वार्म अप है। उन्होंने कहा कि हमारी बॉडी पूरी तरीके से तैयार है बॉर्डर गावस्कर टूर्नामेंट के लिए। मतलब मैच चल रहा है पाकिस्तान के खिलाफ में, तैयारी इंडिया के खिलाफ में border gavaskar trophy की हो रही है। पूरे मैच में कमेंटेटर आपके डेविड वार्नर कमेंट्री कर रहे थे, इसके अलावा आपके एडम गिलक्रिस्ट कमेंट्री कर रहे थे, वसीम अकरम थे और एक आध और थे कमेंटेटर, माइकल वॉन थे। सबने चुटकी ली, सबने फुल मजाक बनाया भारतीय टीम के परफॉर्मेंस को। बार बार कह रहे थे कि इंडियन टीम को हराना है तो सोच रहे हैं ऑस्ट्रेलिया में क्या टर्निंग ट्रैक हम बना दें, क्योंकि भारतीय टीम तो बार बार टर्निंग ट्रैक पर फंस रही है। मतलब आप समझ रहे हो कि किस तरीके से मजाक उड़ाया जा रहा था वो आपस में। और एक दो बार नहीं, कम से कम दसों बार मैच में ये बात चल, आ, बात की आपस में कमेंटेटर्स ने। लग रहा था कि यही एक टॉपिक बचा है। बार बार कह रहे थे कि हम टर्निंग ट्रैक बना देते हैं ऑस्ट्रेलिया में। वो वसीम अकरम से कह रहे थे डेविड वार्नर और साथ में एडम गिलक्रिस्ट की अगर भारतीय टीम टेस्ट मैच पाकिस्तान में खेलने के लिए आएगी तो अब तो आप आसानी से हरा सकते हो, आपको करना बस ये है कि टर्निंग ट्रैक बना दो। माइकल वॉन ने चुटकी ली। तो ऑब्वियस सी बात है जब आप हारोगे तो सब चुटकी लेंगे, लेकिन हमें अपने पुछल्ले बल्लेबाजों से भी कुछ एक्सपेक्टेशन रखने की जरूरत है। कल मैच हम जीत सकते थे, चलो ठीक है ऋषभ पंत ने तगड़ी बल्लेबाजी की, ऋषभ पंत आउट हो गए, लेकिन उसके बाद किसने क्या किया? उसके बाद किसी ने कुछ टिकने की कोशिश ही नहीं की। आकाशदीप आए, बैट और पैड के बीच में इतना गैप था, बोल्ड होकर के चले गए। इसके अलावा आपके वॉशिंगटन सुंदर जिन्होंने कि डेढ़ सौ रन अभी बनाए थे रणजी ट्रॉफी में दिल्ली के खिलाफ में, लेकिन उनके ऊपर में भी प्रेशर था। उनको लगा कि भाई मोहम्मद सिराज नॉन स्ट्राइकर एंड पर हैं, अगर गलती से सिराज स्ट्राइक पर आ गए और आउट हो गए तो उससे अच्छा है कि मैं बल्ला चला लेता हूं, तो बल्ला चलाने के चक्कर में वो भी आउट हो गए। मतलब ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई क्योंकि आप देखो कि ऑस्ट्रेलिया की विनिंग मेंटालिटी कितनी तगड़ी है, किस तरीके से वो हारे हुए मैच को जीत जाते हैं बिना एक सेकंड के लिए नर्वस हुए। pat cummins के चेहरे पर कहीं से भी डर नहीं नजर आ रहा था कि मैच गया हाथ से। आप लिटरली मैं लिख करके दे रहा हूं कि ये ओडीआई मैच था, लेकिन ये मेलबर्न का विकेट, यहां पर गेंद जप जप करके निकल रही थी, आसान नहीं था। पाकिस्तान ने बनाए 203 रन। पाकिस्तान की तरफ से कप्तान जो है इनके रिजवान का हाईएस्ट था 44 रन और बाबर आजम ने 34-35 रन बनाए, बाकी किसी ने कुछ खास किया नहीं। लेकिन pat cummins ने 2 विकेट निकाले, मिचेल स्टार्क ने 3 विकेट निकाले, दोनों ने एकदम जबरदस्त गेंदबाजी की। मतलब गेंदें ऐसी निकल रही थी पाकिस्तान के बल्लेबाजों के बगल से कि कुछ कर नहीं सकते थे। पलटवार पाकिस्तान ने भी बढ़िया किया। हैरिस राउफ ने आकर के तीन विकेट निकाल दिए, पिटे हैरिस रऊफ, लेकिन जब जब जरूरत थी विकेट की तब तक उन्होंने विकेट भी निकाला, मैच को बिल्कुल पलट दिया। लेकिन जिसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं वो सुपरस्टार है PAT CUMMINS, और मैं भारतीय टीम से यही देखना चाहता हूं हमारे मतलब पुछल्ले बल्लेबाजों में मेंटालिटी कि यार हमारे पास में भी तो कोई ऐसा प्लेयर हो PAT CUMMINS की तरह। वो हैं प्योर गेंदबाज, लेकिन बैटिंग में आकर के यार मैच जिता देते हैं। वर्ल्ड कप जिता दिया अपनी टीम को, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में चैंपियन बना दिया बिना कुछ कहे। आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ियों में से एक बन गए। अब देखिए सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को फाइनल तक पहुंचा करके चले गए। कॉन्फिडेंस झलकता है यार इनकी कप्तानी में, बिल्कुल कॉन्फिडेंट नजर आता है। और ये मुझे बहुत डर लगता है क्योंकि बार बार PAT CUMMINS और Mitchell Starc border Gavaskar trophy के बारे में चर्चा कर रहे हैं कि हम पूरी तरीके से तैयार हैं, अच्छा खासा हमने रेस्ट लिया है और एकदम फ्रेश फील कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलियन समर की शुरुआत हो चुकी है, मतलब इनडायरेक्टली वो भारतीय टीम को चमकाने की कोशिश कर रहे थे। बाकी चमक तो हमने बिखेरी दी न्यूजीलैंड के खिलाफ में तीन शून्य से हार करके, लेकिन बहुत रोमांचक ये ओडीआई मैच हुआ। पाकिस्तान ने भी बढ़िया फाइट किया, इसमें कोई शक नहीं है। नए कप्तान की एक नई शुरुआत है मोहम्मद रिजवान की। एन मौके पर इनके जो तेज गेंदबाज हैं, क्या नाम है, नसीम शाह, वो इंजर्ड हो गए, उसका थोड़ा सा बेनिफिट ऑस्ट्रेलिया को जरूर मिला, लेकिन क्रेडिट देना पड़ेगा, क्रेडिट देना पड़ेगा PAT CUMMINS को। मतलब what a captain, क्या प्लेयर हैं, क्या ऑलराउंडर हैं और क्या मैच जिताते हैं, बिना रुके, बिना थके, बिना डरे। कोई भी अपोजिशन हो, कोई भी गेंदबाज हो, वो सिर्फ अपने पर भरोसा करके मैच जिताते हैं। और हमें भी ऐसा ही कोई प्लेयर ढूंढ करके लाना पड़ेगा भाई। बाकी आप लोगों का क्या कहना, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को भी Subscribe कर लीजिएगा और वीडियो को भी जरूर लाइक कर लीजिएगा।